नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel D LATEST INFO में, जहां हम आपके लिए लेकर आते हैं न्यू से न्यू जॉब नोटिफिकेशन और अपडेट सबसे पहले। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे ssc gd bharti 2023 के बारे में। क्या आपकी एज लिमिट रहेगी, रनिंग कितनी रहती है, दौड़ आपकी कितनी यहाँ पे रहती है, उम्र कितनी रहती है, पढ़ाई कितनी आपकी रहती है और साथ ही साथ आपको बताएंगे कि हाइट कितनी आपकी चेक की जाती है। वीडियो के साथ अंत तक बने रहिएगा। इसी तरह के जॉब अपडेट पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं हमारा आज का वीडियो। तो सबसे पहले तो यहाँ पे मैं आपको बता दूँ, इसमें जो है इस रिक्रूटमेंट के लिए एसएससी की तीन रिक्रूटमेंट्स होती है। एक तो आपकी जीडी लेवल की होती है, एक आपकी सीएचएसएल लेवल की होती है और एक आपकी सीजीएल लेवल की होती है। जो जीडी के फॉर्म है ssc gd constable के, वो आपके टेंथ पास लगते हैं, और जो सीएचएसएल के फॉर्म होते हैं वो आपके ट्वेल्थ पास रखते हैं, और जो सीजीएल कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल होते हैं वो आपकी ग्रेजुएशन आपकी अगर आपने कर रखी है तो आप सीजीएल का फॉर्म लगा पाओगे। अब दोस्तों आइए इस वीडियो में बात करते हैं कि इसमें क्या-क्या प्रोसीजर रहता है। सबसे पहले तो मैं यहाँ पे बात करूँ कि आपके यहाँ पे एग्ज़ाम रहता है जो आपका सीबीटी मोड होता है, उसके बाद आपकी रनिंग फिजिकल वगैरह रहता है और लास्ट में आपका मेडिकल यहाँ पे किया जाता है। सीजीएल में जो है मेडिकल वगैरह जो आपकी रनिंग होती है वो नहीं होती है। तो चलिए इस वीडियो में बात करते हैं बाकी की एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में। और सबसे पहले तो इस फॉर्म को भरने के लिए आपको जो है नेशनैलिटी देख सकते हैं कि आपको, आप इंडिया के अगर सिटीज़न हो तो आप ये फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो। इंडिया भारत के अगर आप किसी भी राज्य से हो तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर पाओगे। एज लिमिट दोस्तों हर साल जो रहती है अठारह से तेईस साल की ही रहती है। यहाँ पे देख सकते हैं अठारह से लेके अगर तेईस साल के बीच में आपकी एज लिमिट है तो आप यहाँ पे फॉर्म लगा सकते हो। अब दोस्तों एज रिलैक्सेशन भी यहाँ पे मिलती है। अठारह से लेके तेईस के बीच में जनरल वालों की सिर्फ होती है। अब बात करें कि एस सी एस टी वालों की कितनी होती है, अठारह से लेके यहाँ पे देख सकते हैं कि तेईस तो होती होती है, प्लस पाँच आपको अगर पाँच साल आपको एज रिलैक्सेशन मिलती है तो पाँच ऐड कर दोगे तो आप अठारह से लेके अट्ठाईस साल तक जितने भी एस सी एस टी के कैंडिडेट हैं अट्ठाईस तक वो फॉर्म को भर सकते हैं। और इसी तरह ओबीसी के कैंडिडेट जो हैं यहाँ पे देख सकते हैं कि छब्बीस ईयर तक जो है एसएससी का फॉर्म भर सकते हैं, एक्स सर्विसमैन भी छब्बीस ईयर तक भर सकते हैं और बाकी यही जो रिलैक्सेशन है वो दी जाती है। अब दोस्तों आगे बात करते हैं इसमें क्या-क्या रहता है और कितनी एलिजिबिलिटी इसमें रहती है। सबसे पहले तो यहाँ पे बात कर लेते हैं कि इसके जो ऑनलाइन फॉर्म है उसकी फ़ीस कितनी रहती है। फ़ीस की बात की जाए तो आपकी हंड्रेड रुपीज़ फ़ीस रहती है जनरल और बाकी के जो कैटेगरी कैंडिडेट्स के लिए, और एस टी एस सी के कैंडिडेट्स जो है वो फ्री में इस फॉर्म को अप्लाई कर पाते हैं। क्वालिफिकेशन की अब मैंने बात और क्वालिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पे मैंने आपको बताया है कि आपकी टेंथ पास अगर है तो आप ssc gd का फॉर्म लगा सकते हो और अगर आपकी ट्वेल्थ पास है सी एच एस एल का फॉर्म यहाँ पे लगा सकते हो। अभी दोस्तों अभी अभी जो फॉर्म लग रहे हैं वो सी एच एस एल के फॉर्म जो है अप्लाई हो रहे हैं। लास्ट डेट इसकी जो है चार तारीख को रखी गई है, आप चार दिसंबर तक इस फॉर्म को अप्लाई कर पाओगे। बाकी ssc gd के फॉर्म भी लग चुके हैं, सी जी एल के भी अभी न्यू फॉर्म लगेंगे। दो हज़ार तेईस से फिर से ये जो प्रोसीजर है वो रिपीट किया जाएगा। दो हज़ार तेईस से नए फॉर्म सबके लगेंगे और फिर से जो है रिक्रूटमेंट यहाँ पे दोस्तों करवाई जाएगी। अब दोस्तों आगे बात कर लेते हैं एन सी सी सर्टिफिकेट के बारे में, हाइट के बारे में और एज तो मैंने आपको बता ही दी है। अब दोस्तों एन सी सी सर्टिफिकेट जिनके पास ए सर्टिफिकेट है उनको यहाँ पे दो परसेंट यानी कि दो परसेंट तक आपको मार्क्स मिलेंगे और जिनके पास बी सर्टिफिकेट है उनको तीन परसेंट मार्क्स मिलेंगे और एन सी सी सर्टिफिकेट जिनके पास सी है तो वो पाँच परसेंट मार्क्स मिलेंगे। दोस्तों फाइव परसेंट मतलब अगर आपके सौ में से अगर आपका सौ नंबर का एग्ज़ाम है तो पाँच परसेंट इसका निकाल लीजिए तो पाँच ही आएगा, पाँच नंबर आपको मिलेंगे। अगर आपके तीन परसेंट है तो तीन नंबर मिलेंगे, दो परसेंट है तो दो। ये मैं हंड्रेड के कंपैरिजन, हंड्रेड परसेंट के कंपैरिजन में आपको बता रहा हूँ। तो चलिए उसके बाद रनिंग की बात की जाए तो यहाँ पे देख सकते हैं कि पाँच किलोमीटर जो रनिंग रहती है ये रहती है लड़कों की चौबीस मिनट में और लड़कियों की जो रनिंग रहती है सोलह सौ मीटर रहती है साढ़े आठ मिनट में। ये तो हो गया जो बाकी अदर रीजन से है। और अगर लद्दाख वालों की बात की जाए तो उनको कम मिला, लद्दाख के जो मेल कैंडिडेट्स हैं उनको सोलह सौ मीटर रहेगी साढ़े छः मिनट में और आठ सौ मीटर रहेगी चार मिनट में। ये तो लद्दाख वाला हो गया। ये ऊपर वाला जो है ये सभी राज्यों के लिए है, बाकी सभी राज्य जितने भी पूरे भारत में जितने भी कैंडिडेट्स हैं। हाइट की बात की जाए तो हाइट, हाइट जो है एक सौ सत्तर सेंटीमीटर दोस्तों यहाँ पे मांगी जाती है। हाइट जो है एक सौ सत्तर सेंटीमीटर मानी, मांगी जाएगी और अलग-अलग डिस्ट्रिक्ट स्टेट की भी यहाँ पे रिलैक्सेशन होती है। फीमेल की वन फिफ्टी सेवन सेंटीमीटर यहाँ पे जो है मांगी जाती है। अब दोस्तों बात करें जो भी कैंडिडेट्स शेड्यूल्ड ट्राइब से हैं, उन लड़कों की जो शेड्यूल्ड ट्राइब्स के लड़के हैं उनको one sixty two centimetre point five मतलब one sixty two point five centimetre उनकी हाइट यहाँ पे मांगी जाती है और फीमेल की वन फिफ्टी यहाँ पे शूट इनको थोड़ी सी दी जाती है। अब ऑल शेड्यूल्ड ट्राइब जो कि नॉर्थ ईस्ट स्टेट में है, नॉर्थ ईस्ट स्टेट यानी कि जो अरुणाचल प्रदेश, जो मणिपुर हो गया, नागालैंड हो गया, उससे वेस्ट बंगाल हो गया, उस साइड के जो कैंडिडेट्स हैं उनको वन फिफ्टी सेवन यहाँ पे जो है मेल कैंडिडेट्स की हाइट रहेगी और फीमेल्स की वन फोर्टी सेवन पॉइंट फाइव यहाँ पे रहेगी। अब दोस्तों जो, जो है कुमाऊँ, डोगरा, मराठा, यूटी के जो कैंडिडेट्स हैं, असम हो गया, हिमाचल प्रदेश हो गया, जम्मू कश्मीर हो गया, लद्दाख हो गया, इन कैंडिडेट्स के जो लड़के हैं उनकी हाइट वन सिक्सटी फाइव पूरी वन सिक्सटी फाइव सेंटीमीटर यहाँ पे मांगी जाती है और लड़कियों की वन फिफ्टी फाइव सेंटीमीटर दोस्तों यहाँ पे मांगी जाती है। अब दोस्तों जो अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड और सिक्किम के कैंडिडेट्स हो गए उनकी यहाँ पे one sixty two point five centimetre male की हाइट मांगी जाती है और फीमेल्स की यहाँ पे वन फिफ्टी टू पॉइंट सेंटीमीटर यहाँ पे मांगी जाती है। ये सब आप देख ही पा रहे होंगे। तो ये जो रहता है।
और यहाँ पे बात की जाए तो मेल का जो क्राइटेरिया रहता है दोस्तों, यहाँ पे मैंने आपको बताया कि इनकी चेस्ट भी यहाँ पे फिजिकल में नापी जाती है, जो कि 80 सेंटीमीटर होनी चाहिए और एक्सपेंड करते समय आपकी 5 सेंटीमीटर एक्सपेंड भी होनी चाहिए। तो ये जो है क्राइटेरिया है। और वेट की बात की जाए, अब लास्ट में वेट बच गया तो वेट के लिए मैं यहाँ पे आपको बता दूँ, वेट आपका प्रोपोर्शनेट होना चाहिए आपकी हाइट के हिसाब से, वो इसकी कोई टेंशन नहीं। अगर आपका ओवर वेट है फिर आपको प्रॉब्लम हो सकती है, ऐसे कुछ भी आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। बाकी मेडिकल को लेकर एक अलग से वीडियो मैं बना दूंगा। यही जो पूरा अपडेट है मैंने आपको बताया क्या इसमें हाइट वगैरह रहती है और इसमें जो पोस्टें रहती हैं वो B S F, C S F, C R P F, S S B, I T B P, Assam rifle, S S C और एन सी बी, ये सभी पोस्टें जो हैं दोस्तों यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगी। दोस्तों बस यही था हमारा आज का वीडियो। उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छा लगा होगा। और जैसा कि अब मैंने आपको बताया कि ssc gd के जो फॉर्म है वो लग चुके हैं, सीजीएल के अभी लग रहे हैं, सी, सी एच एस एल के लग रहे हैं और सीजीएल के भी लगना शुरू हो जाएंगे। तो इसी तरह हर साल इसके नए से नए फॉर्म लगते हैं, तो इस अपॉर्चुनिटी को आप ज़रूर जो है यहाँ पे फॉर्म इसको वगैरह लगा सकते हो। इसके नोटिफिकेशन भी जो है हर साल आपको नए से नए देखने को मिलते हैं। दोस्तों बस यही था हमारा आज का वीडियो।